ये आज को बता ओंगा वाट इस बिजननस एनलेटिक्स तो थे खोर बिजनसलेक्स को समझू कोई भी organization कोई भी फिर्म कोई भी organization के लिए जब हम ऑनलेटिक्स करते हैं और इस एनलेटिक्स के टूल से मतलब देखो बिजनस में जो भी डेटा आ रही है ना बिजनस के रियल टाइम डेटा को अनलाइस करके अनलाइस करने के बाद जो हम डिसिजन लेते हैं आज जो मतलब इसमें अनलेटिकल स्टूफ लगा करके उससे हम अनलाइज करते हैं और उस अनलाइज के मतलब से इंसाइट को हम लोग फाइंड आउट करते हैं तू फाइंड आउट इंसाइट्स पॉर डिसिजन इसे हम बोलते हैं बिजनस कि अनलेटिक्स अब देखो यह क्या होता है इसके कुछ advantages है मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले तो पहली advantage है कि प्रॉफिट को increase कर देता है प्रॉफिट को maximize कर देता है ठीके ना मैक्सिमाइज ठीक है प्रॉफिट को maximize कर देता है दुसरा यह future prediction करता है future prediction करता है कि भाई अभी यह situation चल रही है तो इस पिछले past data को analyze करके हम future में ऐसी growth कर सकते हैं या फिर future में ऐसे situation आने पर हम यह decision लेंगे thank you